हेलो दोस्तों, कैसे आप? स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल cricketiansp पे। तो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबू धाबी टी टेन का मैच DEG vs BGT के बीच जो खेला जाएगा उसके all stats analysis and information. साथ ही गाइस आपको इस वीडियो में एक गिव क्वेश्चन भी मिलेगा। अगर गाइस आप उस गिव क्वेश्चन का सही आंसर कमेंट करते हो तो गाइस आप हंड्रेड रुपीज़ विन कर सकते हो। और हाँ गाइस, अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए। telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहां से आप हमारा telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस आप यहाँ पे देख, देख सकते हो ये हमारा telegram channel है cricketiansp dream 11। तो गाइस आपको हमारे telegram channel पे जो भी स्मॉल लीग की टीम होगी या फिर गाइस मिनी ग्रैंड लीग की यानी कि रिस्की स्मॉल लीग की टीम, जो मैं आपको मिनी ग्रैंड लीग की टीम देता हूँ वो होगी, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और साथ ही गाइस आपको यहाँ पे सभी विनिंग्स भी शेयर की जाती है। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो। और अभी हमारे फ़िलहाल जो टी टेन के मैचेस है सभी अच्छे जा रहे हैं। और एक यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे एक यूज़र ने जो हमारी स्मॉल लीग की टीम थी उस स्मॉल लीग की टीम से यहाँ पे मिनी ग्रैंड लीग भी विन की है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो गाइज अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप हमारा telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइज अब बात करते हैं मैच की। तो गाइज, अ, यहाँ पे पहले बात करेंगे वेन्यू की। यहाँ पे गाइज, अ, शेख ज़ायद स्टेडियम अबू धाबी के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो गाइज न्यूट्रल पिच रहेगा। यहाँ पे बल्लेबाज और गेंद, अ, तेज गेंदबाजों को यहाँ पे हेल्प मिलेगी। तो पहले यहाँ पे बात करेंगे डीईजी यानी कि डेक्कन ग्लैडिएटर्स की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन क्या हो सकते हैं और उनके Abu Dhabi T ten twenty twenty one के ऑल stats यहाँ पे देखने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे, अ, डीईजी की तरफ से आपको Tom Banton and D T Kohler Cadmore opening करते हुए दिख सकते हैं, जो दोनों यहाँ पे राइट हैंडेड बल्लेबाज हैं। साथ ही गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने सभी प्लेयर्स के यहाँ पे प्लेयर रोल लिखे हैं, जिससे कि आपको पता चले कि कौन सा प्लेयर लेफ्टी है या फिर राइटी है, कौन सा प्लेयर यहाँ पे, अ, स्पिन गेंदबाज है या फिर तेज़ गेंदबाज है। सभी के यहाँ पे इंफॉर्मेशन मैंने आपको दिया हुआ है। तो यहाँ पे प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की आप बात, अ, यहाँ पे प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देख सकते हैं। Tom Banton, अ, T Kohler Cadmore, T Moores, Anwar Ali, Andre Russell, Najibullah Zadran, David Wiese, अ, Wanindu Hasaranga, Odean Smith, Wahab Riaz and Sultan Ahmed आपको इनकी तरफ से यहाँ पे खेलते हुए दिख सकते हैं। यहाँ पे गाइस आपको बता दूं कि इनकी जो प्लेइंग इलेवन होती है उनका यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं होता है। और साथ ही गाइस हर मैच में इनकी प्लेइंग इलेवन चेंज होती रहती है। जैसे कि गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे टीमल मिल्स एक अच्छे गेंदबाज है, लेकिन एक मैच खेलते हैं एक मैच नहीं खेलते, ऐसा होता है। तो यहाँ पे आपको उसका सारा अपडेट आपको telegram channel पे मिल जाएगा कि कौन कौन सा प्लेयर खेल रहा है और कौन कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा है, साथ ही उनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा।
तो गाइस यहाँ पे हम बात करते हैं अबू धाबी टी टेन के 2021 की ऑल stats, यानी कि इस सीजन के सभी प्लेयर्स के stats क्या रहे हैं। टॉम बेंटन ने गाइस इस मैच में, इस सीजन में एट मैचेस के लिए 180 रन बनाए हैं। यहाँ पे इनके हाईएस्ट रन स्कोरर है सी कैडमोर की बात करें तो गाइस नाइन मैचेस में 110 रन, टी मूर्स ने नाइन मैचेस में 138 रन, अनवर अली ने फाइव मैचेस में 64 रन, आंद्रे रसल ने यहाँ पे नाइन मैचेस के लिए 92 रन बनाए, सिक्स विकेट निकाले हैं। डेविड वीजा ने गाइस यहाँ पे नाइन मैचेस के लिए 118 रन बनाए हैं। ओडियन स्मिथ ने यहाँ पे नाइन मैचेस के लिए हैं और सेवन विकेट चटकाए हैं और 97 रन भी बनाए हैं बल्ले के साथ। वनिंदु हसरंगा ने यहाँ पे नाइन मैचेस में 45 रन और 13 विकेट चटकाए हैं। नजीबुल्ला जादरान फाइव मैचेस में 41 विकेट सॉरी 41 रन, वहाब रियाज ने नाइन मैचेस में सेवन विकेट, टिनमन मिल्स यहाँ पे फाइव मैचेस में seven wickets, are Raees three matches में दो विकेट एंड सुल्तान अहमद जो नाइन मैचेस के लिए और सिर्फ दो विकेट ही चटका पाए हैं। तो गाइस अब हम बात करते हैं बीजीटी की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की, यानी कि बांग्ला टाइगर्स की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है। तो गाइस हजरत अल्लाह आपको इनकी तरफ से ओपन करते हुए दिख सकते हैं जोहानसन चार्ल्स के साथ विल जैक वन डाउन खेलेंगे, Faf du Plessis, Karim Janat, Benny Howell, James Faulkner, Isuru Udana, Luke Fletcher, Ed Wood and यहाँ पे मोहम्मद आमिर आपको इनकी प्लेइंग इलेवन में दिख सकते हैं। इनके प्लेइंग इलेवन में चेंजेस भी हो सकते हैं, इसका अपडेट आपको telegram channel पे मिल जाएगा। तो इस सीजन के इनके stats के बारे में बात करें तो इनके हाई स्कोर रहे हजरत अल्लाह ज़ज़ाई, जिन्होंने एट मैचेस में 223 रन बनाए हैं। जोहानसन चार्ल्स ने एट मैचेस में 108 रन, विल जैक ने एट मैचेस में 156 रन, फाफ डुप्लेसिस यहाँ पे इनका बल्ला नहीं चला है, एट मैचेस में सिर्फ 54 रन बनाए हैं। बेनी हॉवेल ने एट मैचेस में 57 रन, साथ ही गाइस सेवन विकेट चटकाए हैं। करीम जन्नत ने सिक्स मैचेस में 26 रन बनाए हैं और दो विकेट चटकाए हैं। जेम्स यहाँ पे इसुरु उड़ाना की बात करें तो गाइस इसुरु उड़ाना ने यहाँ पे आप देख सकते हो फोर विकेट सेवन मैचेस खेलते हुए four wicket and fifty run बनाए हैं। जेम्स फॉकनर ने सेवन मैचेस में टेन विकेट, ल्यूक फ्लेचर ने यहाँ पे टू मैचेस में फोर विकेट, एल वुड ने एट मैचेस में six wicket and Mohammad Amir ने खेले हुए थ्री मैचेस में फोर विकेट चटकाए हैं। तो गाइस उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने आपको यहाँ पे इस वीडियो में stats शेयर किए हैं वो आपको इम्पोर्टेंट लगे हैं और आपको पसंद आए हैं। बिकॉज ऑफ गाइस मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो भी, नेक्स्ट मैच की भी वीडियो प्रोवाइड करने वाला हूँ। उसमें गाइस मैं आपको विदाउट stats ओनली प्लेयर की इंफॉर्मेशन, analysis एंड यहाँ पे गाइस नेक्स्ट वीडियो में मैं सिर्फ prediction करूँगा कि कौन सा प्लेयर कैसा खेलता है और कैसा क्या कर सकता है। इस वीडियो में आपको यहाँ पे stats के द्वारा समझा समझाया है। देखते हैं आपको कौन सा वीडियो पसंद आता है और प्लीज़ हमारे telegram channel से जुड़ना मत भूलिए। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
तो गाइज बात करते हैं हमारे Dream11 की फाइनल स्मॉल लीग की टीम क्या रहेगी। तो गाइज आप यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे तो आपको यहाँ पे टीम मूर्स एंड जोहानसन चार्ल्स दो विकेट कीपर मिलेंगे। बट गाइज मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि टॉस का वेट करें, इसलिए गाइज मैं आपको बोल रहा हूँ कि टेलीग्राम से जुड़ जाए, बिकॉज ऑफ गाइज टॉस के बाद जो भी फाइनल अपडेट और फाइनल टीम होगी आप, वो आपको हमारे telegram channel पे अवेलेबल होती होगी। बिकॉज ऑफ गाइज यहाँ पे इस टूर्नामेंट की आप एक खासियत बताओ तो जो भी गाइज टीम सेकंड बल्लेबाजी करती है यानी कि चेस करती है वो गाइज अच्छा परफॉर्मेंस करके मैच को विन करती है। तो गाइज इस मैच में यहाँ पे देख सकते हो टॉम मूर्स का 77% सिलेक्शन है, बट अगर टॉम मूर्स की पहले गेंदबाजी आती है यानी कि उनकी टीम अगर चेस करती है तो इनका 77 वाला परसेंटेज यहाँ पे 80% के भी यहाँ पे ज़्यादा हो जाएगा, मैं आपको गारंटी देता हूँ। और जोहानसन चार्ल्स का कम हो जाएगा। अगर इस उल्टा होता है कि जोहानसन चार्ल्स की पहले गेंदबाजी आती है यानी कि वो चेसिंग करते हैं तो जोहानसन चार्ल्स का यहाँ पे सिलेक्शन टॉम मूर्स से भी ज़्यादा हो जाएगा। और गाइस आपको बता दो कि अगर इस मैच में किधर गए टॉम बेंटन आते हैं तो गाइस टॉम मूर्स ओपनिंग नहीं करेंगे, वो आपको वन डाउन या फिर टू डाउन खेलते हुए दिख सकते हैं। तो गाइस फिलहाल मैंने यहाँ पे टॉम मूर्स को अपनी स्मॉल लीग की टीम में जगह दी है। बल्लेबाजी सेक्शन से गाइस हजरत अल्लाह जज़ाई, Will Jack और टॉम बेंटन इन तीनों को मैं किसी भी हालत में नहीं छोड़ूंगा, बिकॉज ऑफ गाइस तीनों की प्लेयर्स हैं और अपनी टीम से अच्छे खासे इन्होंने स्कोर्स बनाया है। ये तीनों प्लेयर्स हमारे स्मॉल लीग की टीम में ज़रूर रहेंगे। अब गाइस बात करते हैं अगले बल्लेबाजों की, तो यहाँ पे टी कोहलर कैडमर को गाइस आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम में या फिर स्मॉल लीग की टीम में तभी ट्राई करना जब इनकी सेकंड बल्लेबाजी हो यानी कि ये चेस करते हो। फर्स्ट गेंदबाजी में सॉरी फर्स्ट बल्लेबाजी में आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस नहीं देंगे। अनवर अली ने गाइस लास्ट मैच में अच्छा यहाँ पे स्कोर किया था, आप देख सकते हो 78 पॉइंट दिए थे, बट हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करने की उम्मीद आप इनसे मत रखिए। यहाँ पे फाफ डुप्लेसिस की बात करें तो गाइस इंपॉर्टेंट प्लेयर है, सिलेक्शन बहुत ही लो है बिकॉज ऑफ गाइस इनका बैटिंग ऑर्डर बहुत ही नीचे है। तो गाइस ये यहाँ पे अगर टॉप ऑर्डर पे टॉप थ्री पे बल्लेबाजी करने आएंगे तो अच्छी खासी बल्लेबाजी कर सकते हैं। यन झाडरान का भी फॉर्म साथ नहीं है, तो गाइस मैं आपको यहाँ पे कोई भी बैट्समैन को सजेस्ट नहीं करूँगा। अगर गाइस कोई भी टीम चेंजेस करना चाहिए और यहाँ पे टीम में एडम लिथ या फिर विल स्मिथ इन दोनों में से कौन सा भी प्लेयर आता है तो गाइस मैं आपको मस्त ग्रैंड लीग की कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के पिक दूंगा। विल स्मिथ गाइस एक टैलेंटेड और हार्ड हिटर बैट्समैन है। अगर यहाँ पे बीटी का कोई ओपनर बल्लेबाज यहाँ पिक नहीं खेलता तो उनकी जगह ये आ सकते हैं और अच्छी खासी बल्लेबाजी हिटिंग करते हुए आपको दिख सकते हैं। यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो गाइस वनिंदु हसरंगा गाइस इनका एक लॉजिक है जो गाइस अगर इनकी टीम की पहले जब बल्लेबाजी आते हैं तो गाइस ये अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाते, लेकिन अगर पहले गेंदबाजी आते हैं तो ये दो तीन विकेट चटकाते हैं। तो अगर इनकी पहले बल्लेबाजी आती है तो आप इन्हें यहाँ पे वीसी बनाने का रिस्क या फिर उन्हें ड्रॉप भी कर सकते हो या फिर एज अ प्लेयर अपनी टीम में रख सकते हो। लेकिन अगर इनकी पहले गेंदबाजी आते हैं तो आपको इन्हें अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर रखना है। फिलहाल मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में इन्हें लेके चल रहा हूँ। यहाँ से गाइज बेनी हवल को मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में लेके चलूंगा because of guys recent matches में इन्होंने अच्छी खासी गेंदबाजी की है, इनके पास वेरिएशंस है तो अच्छी खासी विकेट चका चटका सकते हैं। आंद्रे रसल इंपॉर्टेंट रहेंगे, बल्ले और गेंद दोनों के साथ परफॉर्मेंस कर रहे हैं। मैं इनकी अपनी स्मॉल लीग की टीम में ज़रूर रखूँगा और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बहुत बड़ा ऑप्शन है। गाइस यहाँ पे डेविड वीज़ा की बात करें तो गाइस डेविड वीज़ा ने गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे अच्छा खासा स्कोर किया है। आप देख सकते हो सिलेक्ट फोर मैचेस में यहाँ पे वो ड्रीम टीम में है, लास्ट मैच में भी ड्रीम टीम आए थे। तो अगर इनको जब भी बल्लेबाजी का मौका मिलेगा अच्छा खासी बल्लेबाजी कर सकते हैं। गाइस इसुरु उड़ाना का यहाँ पे सिलेक्शन बहुत ही कम है, लास्ट मैच नहीं खेले थे, बट गाइस अगर ये खेलेंगे तो टीम के इंपॉर्टेंट डेथ गेंदबाज रहेंगे और साथ ही बल्लेबाजी के साथ भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। अगर खेलेंगे तो मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में इन्हें कंसिडर कर सकता हूँ। करीम जन्नत को आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। यहाँ से गाइस जेम्स फॉकनर इंपॉर्टेंट रहेंगे, सेवन मैचेस में यहाँ पे सेवन या एट मैचेस में इनके इलेवन विकेट्स है तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। यहाँ पे आ, मैं इनको अपनी स्मॉल लीग की टीम में ज़रूर लूँगा। और ऑडियंस में गाइस आपको बल्ले के साथ भी कुछ कंट्रीब्यूट दे सकते हैं और गेंदबाजी से भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। वहाँ पर यस इंपॉर्टेंट प्लेयर है टिनमल मिल्स। गाइस मुझे नहीं लगता ये मैच खेलेंगे because of guys इनका ऐसा हो रहा है कि एक मैच खेल रहे हैं एक मैच ड्रॉप हो रहे हैं, एक मैच खेल रहे एक मैच नहीं खेल रहे, ऐसा हो रहा है। तो देखते हैं इस मैच में क्या करते हैं। अगर गाइस सभी लॉजिक मैं आपको बताता हूँ कि टी टेन में हमें टीम कैसी बनानी है। सभी हमारा जो गेम है टी टेन का विनिंग है वो गेंदबाजी सेक्शन में हमारा टेका होता है। बिकॉज ऑफ गाइस अगर यहाँ पे डीजी की पहले गेंदबाजी आती है तो एक दो तीन ये तीनों प्लेयर्स को और साथ ही मैं जेम्स फॉकनर को लेके चलूँगा। बट गाइस अगर यहाँ पे पहले गेंदबाजी आती है बीटी की तो मैं ओडेन स्मिथ को लूंगा बिकॉज ऑफ गाइस अगर इनको बल्लेबाजी मिलेगी तो बल्ले के साथ पहुंच दे सकते हैं। साथ ही guys James Faulkner, Mohammad Amir and Luke Fletcher, ऐसे में इन तीनों को लेके चलूँगा। तो गाइस फिलहाल मैं मेरी स्मॉल लीग की टीम में James Faulkner, Odean Smith, Wahab Riaz and Tymal Mills इन सभी प्लेयर्स को लेके चल रहा हूँ। बाकी प्लेयर्स को आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना। यहाँ पे गाइस जो Mohammad Amir, Luke Fletcher, Luke Wood and S Ahmed इन चारों को भी आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम में बारी बारी रोटेट कर सकते हो। तो गाइस बात करें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की तो गाइस यहाँ पे अगर चेसिंग हुई तो यहाँ पे हजरत तला मस्त मेरे कैप्टन रहेंगे। बट गाइस पहले गेंदबाजी हुई वनिंदु हसरंगा की तो इनको मैं कैप्टन बनाऊंगा। फिलहाल मैं कप्तान हजरत ज़ज़ाई वी से यहाँ पे वनिंदु हसरंगा को बना रहा हूँ। ग्रैंड लीग की बात करें तो गाइस ग्रैंड लीग में आप Andre Russell, Benny Howell, Odean Smith और यहाँ पे गाइस टिनमल मिल्स को भी अपना कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी स्मॉल लीग की टीम का फाइनल प्रीव्यू है। अगर आप हमारी स्मॉल लीग की टीम में कोई भी चेंजेस करना चाहते हो तो कर सकते हो। फाइनल अपडेट और फाइनल स्मॉल लीग की टीम के लिए हम आप अपने आप हमारे telegram channel से जुड़े रहिए और हमारा telegram channel ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप हमारा telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। तो guys thanks for watching this video.